एलोवेरा एलोवेरा के बारे में आप सभी जानते हैं एलोवेरा की इन कांटेदार पत्तियों में बहुत अधिक मात्रा में एंटी बैक्टीरियल तत्वों पाये जाते हैं जो कब्ज से लेकर मधु में यानि डाइबिटेज तक सभी रोगों को ठीक करने में सक्षम है एलोवेरा को जूस के रूप में, जेल के रूप में या पत्तियों को छील कर सीधे भी खाया जा सकता है एलोवेरा ब्यूटी प्रोड़क्स में, बालों के प्रॉब्लम्स में, मोटापे, आधी सभी में बहुत ही उप्योगी है आज हम एलोवेरा के कुछ घरेलू उप्योग देखेंगे किस तरीके से हम एलोवेरा को अपने घर के बगीचे में लगा के उसे उपियोग कर सकते हैं एलोवेरा की सबसे पकी पत्ती आइडेंटिफाई करते हैं जो कि नॉर्मली सबसे नीचे की होती है देखिए इसकी सबसे नीचे की पत्ती इसे चाको की मदद से इस तरह काट लेते हैं देखिए यह हम एलोवेरा का जैल देख पा रहे हैं कटी हुई पत्ती को अच्छी तरह धोलेंगे जिससे उस पर लगी धूल, मिट्टी अच्छी तरह साफ हो सके आप धूप में, धूल, मिट्टी में जाते हैं, स्किन खराब हो जाती है आधा कप एलोवेरा जैल लें, उसे चीनी और नीम्बू में मिला कर लगाएं आपकी डेड स्किन, संटेन, सब चला जाएगा अच्छी तरह धोने के बार अब इसे चीलना है, इस तरह इस पर जो काटे लगे हैं, उनको इस तरीके से काट कर अलग कर देना है और बड़ी पत्ती को दो टुकडों में काट सकते हैं, ताकि इसे चीलने में आसानी हो सके अब दूसरी तरफ के काटे भी काटेंगे, इस तरीके से इसका चील का पूरी तरह निकाल कर अलग कर देना है अलोविरा जेल को चहरे पर अक्रोट के साथ मिलाकर रोज लगाने से चहरे पर जाईया नहीं आती अलोविरा जेल को नीम्बू के रस के साथ सेवन करने से मोटापा बहुत ही तेजी से घटता है तो वो लोग जो मोटापे से परेशान हैं, आज ही सेवन करना शुरू करें इस तरीके से एलोविरा जेल का छिलका अलग कर देना है एलोविरा जेल को हल्दी, शेहद, गुलाब जल और दूद में मिला कर लगाने से स्किन बहुत सॉफ्ट हो जाती है तो जिनकी स्किन ड्राई है, रफ है, उसे बताए अनुसार यूज करें, बहुत फाइदा होगा जिन लोगों की स्किन सेंसिटिव है, वो एलोविरा जेल में खीरे का रस, थोड़ा योगर्ट और रोज ओईल मिला कर अच्छी तरह मैश कर लें फिर उसे चहरे पर अच्छी तरह अपलाई करें और 20 मिनट तक छोड़ दें 20 मिनट बार अपने चहरे को गुनगुने पानी से धो लें सेंसिटिव स्किन वालों के लिए राम बान है एलोविरा एलोविरा को कच्छा खाया जा सकता है इसका जेल को डिरेक्ली पिया जा सकता है जो लोग डिरेक्ली जेल नहीं पी सकते वो फलों के रस में मिला कर भी उसे पी सकते है एलोविरा जेल को इस तरीके से पत्ती से अलग किया जाता है ये टुकडे इसके अलग हो गए इन टुकडों को डिरेक्टली खाया जा सकता है जो लोग इनको डिरेक्टली नहीं खा पाते वो इसे फलों के रस के साथ जेल बना कर ले सकते है या आटे में गूंद के चपाती बना के खा सकते है हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप इसे आटे में गूंद के यूज कर सकते है ये आपका अलोविरा जेल टुकडों में निकल कर आपके पास आ गया है इसे हम पानी से अच्छी तरह से धोलेंगे अभी देखते हैं किस तरीके से इसमें छोटे छोटे छिलके के बाईट्स हलके फुलके आ गये हैं उन्हें हम काट कर अलग निकाल सकते हैं क्योंकि इसमें कड़वापन होता है इस तरीके से अब ये आपके पास ऐलोवेरा के बाईट्स और जेल तयार है इन बाईट्स को भी हम अलोवेरा जेल में कनवर्ट कर सकते हैं उसके लिए दो तरीके हैं पहला तरीका है कि हम इसे स्पून से अच्छी तरीके से मैश कर लें जिस तरीके में थोड़ा सा समय लग जाता है दूसरा तरीका है हम इसे वाम कर लें गैस पे इसे थोड़ी देर वाम करने से अलोवेरा जेल बन जाता है बहुत ही आसानी से, धीमी आज़ पे इस जेल और बाइट्स को हम गैस की बर्नर पे रख देते हैं, और इसे आधे से एक मिनट छोड़ देते हैं, इसे स्पून की सहायता से धीरे धीरे बीच बीच में चलाया जा सकता है, ताकि ये जल्दी ही जेल बन जाए, ये बना हुआ एलोवेरा जेल, थोड़ा कसेला होता है टेस्ट में, बट कड़वा नहीं होता, इसकी सेवन की सबसे अच्छी विधी है, इसको डिरेक्टली खा लिया जाए, इसे अब गैस से उतार लेंगे, गैस बंद करके, ये थोड़ा सा हमने आटा ले लिया है, आपको बताने के लिए विधी, जिस तरीके से आटे का डव तयार करते हैं, पानी की जगे हम एलोवेरा जेल को यूज़ करेंगे, जिन लोगों को ये खाने में तकलीफ होती है, डिरेक्ली खा नहीं सकते, जोडों का दर्द है, गठिया है, या किसी और तरह की बिमारी है, वो लोग आटे में मिलाके, उसकी चपाती बनाके, आसानी से खा सकते हैं, इसकी चपाती कोई अलग टेस नहीं देती, नॉमल चपाती की तरह होती है, जो थोड़े बहुत बाइट्स हैं, उनको हम आटा लगाते वक्त मैश कर सकते हैं, इस तरीके से, जोड़ों के दर्दवाले, या जो लोग बुड़े हैं, सीनियर सीटीजन्स, इस तरीके से उसको खा सकते हैं, अगर डिरेक्टली खाने में टेस्ट अच्छा नहीं लगता, ये हमारा आटा तैयार हो गया, अब आप इसकी चपाती बनाके नॉमल आटे की तरह इसे यूज कर सकते हैं,